कोर्स फीमेल्स के लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट इसलिए हो जाता है क्योंकि बीइंग अ फीमेल आपको कुछ ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धांत शर्मा, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल UPSC PCS insider पर। आज हम जिनके बारे में बात करने वाले हैं वो है 10 साल से भी ज्यादा अनुभवी एज एन IAS officer, और इतने लंबे समय में इन्होंने किस तरह से काम को करा, किस तरह से इनका एक्सपीरियंस बोलता है, आज के इस इंटरव्यू में आप जानोगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अभी से लाइक कर देना। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे IAS officer Sonal Goyal ma'am के बारे में। ये 2008 बैच की IAS officer हैं। 2006 में इन्होंने पहला अटेम्प्ट दिया था जिसमें ये क्लियर नहीं कर पाई थी। 2007 में इन्होंने फिर से अटेम्प्ट दिया और 2008 में जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ तो इन्होंने टॉप 13 में रैंक सिक्योर की। 13वीं रैंक इनकी आई थी। इतना जबरदस्त इनका प्रेजेंटेशन रहा था। उसके बाद जो इन्होंने काम किया है, लगभग 10 साल से ज्यादा का अनुभव अब तक हो चुका है। आज की इस वीडियो में आप देखोगे कि काम करने के दौरान किस तरह के पॉलिटिकल प्रेशर्स आ सकते हैं, किस तरह से अलग अलग जगह जब पोस्टिंग होती है तो फैमिली को कैसे संभालते हैं, किस तरह से वुमेन एम्पावरमेंट को सपोर्ट करना चाहिए, किस तरह से आपको खुद से आगे बढ़ना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ एक IAS officer ही नहीं, Company secretary भी रह चुकी हैं, लॉयर भी हैं और नीति आयोग के अनुसार टॉप 25 वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया भी रह चुकी हैं। दोस्तों, ये TEDx speaker भी हैं। तो आप खुद सोच सकते हो कि ये वीडियो आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, ध्यान से एक एक पॉइंट को सुनना।
ग्रेजुएशन कर रही थी Shri Ram college of commerce Delhi university से, तो थर्ड ईयर में मैं थी और उसके साथ में मैं CS कर रही थी, Company secretary कर रही थी, तो उसका सेकंड स्टेज मेरा कंप्लीट हो गया था। तो मेरे को उस टाइम में एक्चुअली जब मैं थर्ड ईयर में थी उस टाइम में मुझे सिविल सर्विसेज के बारे में पता लगा कि सिविल सर्विसेज एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए आप डायरेक्टली सोसाइटी के लिए, पब्लिक के लिए बहुत कुछ कर सकते हो अगर करना चाहो। और साथ ही साथ में ये एक डायरेक्टली लोगों से जुड़ने का, सोसाइटी के लिए काम करने का एक ज़रिया बनता है। तो क्योंकि मैं और एक प्रोफेशनल कोर्स कर रही थी, तो जब मैंने अपने फैमिली से डिस्कस किया, अपने फादर से, पेरेंट्स से, तो उनको इनिशियली थोड़ी हिचकिचाहट हुई क्योंकि पहली बात तो ये कि सिविल सर्विसेज में सिलेक्शन श्योर शॉट नहीं होता, कंपटीशन बहुत टफ है। दूसरा, मैं प्रोफेशनली अपनी क्वालिफिकेशन कर रही थी, मेरे फादर CA हैं, तो उनको ये लगा कि प्राइवेट सेक्टर में जाना बेहतर रहेगा। तीसरी बात ये भी है कि बीइंग अ फीमेल हम लोग कंजर्वेटिव फैमिली से मैं बिलोंग करती हूँ, तो थोड़ा सा ये कि अगर सिविल सर्विस में सिलेक्शन होता है तो कौन सी सर्विस मिलेगी, कौन सा कार्डर आएगा, तो ये सब इश्यूज़ को सोचते हुए थोड़ा सा हेजिटेशन था। बट जब इस बात में हम सब ने एग्री किया कि हाँ सिविल सर्विसेज में जाना है। तो मेरे पापा ने ये सजेस्ट किया कि मैं एक अपना फॉल बैक करियर ऑप्शन ज़रूर करके रखूँ अपने पास में। तो इसलिए मैंने पहले 2003 में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, 2004 में मैंने CS complete किया और 2004 में ही दिल्ली यूनिवर्सिटी से लॉ का एंट्रेंस देके लॉ में एडमिशन लिया और उस साल में ही मैंने सिविल सर्विसेज की तैयारी भी शुरू करी और मैंने part time job as company secretary भी शुरू करी। तो 2004 से लेकर 2007 तक ये तीन चीज़ें पैरेलल चली। तो एक सिविल सर्विसेज की पढ़ाई, साथ ही साथ CS के तौर पे मैंने पार्ट टाइम जॉब किया और मैंने LLB किया। 2006 में पहला मेरा अटेम्प्ट था जिसमें मेरा इंटरव्यू कॉल नहीं आया और 2007 में मेरा सेकंड अटेम्प्ट था जिसमें मेरा सिलेक्शन हुआ। सो फाइनल रिजल्ट 2008 में आया, मई 2008 में, इसीलिए हमारा 2008 बैच कहा जाता है। सर्विस कौन सी मिलती है ये बड़ा मैटर करता है। दूसरी बात यह है कि आपको काडर कहाँ का मिलता है। कई काडर हो सकता है कि नॉर्थ इंडिया वाला कैंडिडेट को नॉर्थ इंडियन काडर मिल जाए। कई बार ऐसे भी होता है कि कोई सदर्न स्टेट में भी किसी को जाना पड़ सकता है। और ऐसी बात है कि जैसे मेरा नॉर्थ ईस्ट में मेरा जब काडर आया तो इनिशियली थोड़ा सा हिचकिचाहट होती है नई जगह में जाके, क्योंकि लैंग्वेज अलग है, कल्चर अलग है, तो ये थोड़ी माइंड में एप्रीहेंशंस रहती हैं। बट एक बार जब आप जाते हो तो the way you know things move, जिस तरीके से आपको वहाँ लोगों का सपोर्ट मिलता है, एडमिनिस्ट्रेशन का सपोर्ट मिलता है, उससे धीरे धीरे चीज़ें आसान होने लगती हैं। ऑफ कोर्स फीमेल्स के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट इसलिए हो जाता है क्योंकि बीइंग अ फीमेल आपको कुछ ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं बीइंग अ ह्यूमन बीइंग जो आपको ही बियर करनी है।
हम्म।
Like you only have to kind bear a child. तो आपके हस्बैंड बहुत सपोर्टिव हों ये अच्छी बात है, लेकिन फिर भी अगर एक बेबी को बर्थ देना है या उसकी आगे परवरिश के लिए तो थोड़ी छुट्टी तो फीमेल को लेनी ही पड़ती है, because that is a biological responsibility which has been given to a female. Positive mind से हमें इन सब चीज़ों को लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वर्क तभी सक्सेसफुल होता है जब आप अपने टीम मेंबर्स को भी उनकी स्पेस दें, मतलब उनको मोटिवेट करें, अगर वो कुछ गलती कर रहे हैं उनको समझाएं, ऑफ कोर्स उनको डायरेक्शन देने का भी आपकी जिम्मेवारी है और बीच बीच में वो MOTIVATION देना भी आपकी जिम्मेवारी है।
हाँ जी।
Dates back to the history, मतलब ये आज की वजह से नहीं है जो सिचुएशन है, ये आज की वजह से नहीं है सिचुएशन। ये जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन हमारी पास्ट की जो जनरेशन्स हैं उनकी जैसे थिंकिंग रही, the way we are seeing the society, it is still patriarchal mindset. तो ये जो पेट्रियार्कल माइंडसेट है सोसाइटी के अंदर, इसको चेंज करने का जो प्रयास किया गया है, चाहे वो गवर्नमेंट की तरफ से हो, चाहे वो कम्युनिटीज़ की तरफ से हो, सोसाइटी की तरफ से हो, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हो, काफ़ी अच्छे प्रयास चल रहे हैं। लेकिन अभी आगे बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। अगर हमारी लड़कियां पढ़ी लिखी होंगी, of course they would have the potential to become financially independent. तो जो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट जब तक हमारी लड़कियां, हमारी बच्चियां नहीं होंगी, तो वो जो एक एक जो सेल्फ एम्पावरमेंट की है हम जो बात करते हैं, विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि हम फीमेल्स को सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाएं, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करें उनको। कहीं ना कहीं हमारे माइंड में ये धारणा बन चुकी है, मुझे लगता है कि ऑल पॉलिटिशियंस are bad, या अगर कोई पॉलिटिशियन है तो उसका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट है, इसीलिए वो कोई काम के लिए बोल रहा है। बट I think मेरे जो एक्सपीरियंस रहा, of course I also had my kind of conflicts या confrontation during my last 12 years of being in the civil service, वो ऑफ कोर्स रहा, लेकिन we should not have that mindset कि पॉलिटिशियंस अपेरेंटली बैड हैं या उनकी इंटेंशन अच्छी नहीं होती। There are very good spirited politicians, विधायकगण, councillors, even MPs, जो कि अपने एरिया के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। But of course I am not at all saying कि they are always right. There are many a times even during my career also. In fact मेरी जो पहली पोस्टिंग ट्रेनिंग में हुई थी त्रिपुरा में, तो I was posted as BDO, block development officer. During training posting होती है, उस दौरान मैंने एक ब्लॉक में कुछ panchayat, within few days I transferred few panchayat secretaries. तो पंचायत सेक्रेटरी, क्योंकि मैंने मनरेगा का रिकॉर्ड को चेक किया और मुझे लगा कि शायद कुछ प्रॉब्लम है, तो I made a administrative transfer of the few panchayat secretaries. तो उसका एंड रिजल्ट ये हुआ कि मेरे को उस ब्लॉक से इमीडिएटली ट्रांसफर कर दिया गया. So that was the result that next day I was only transferred. ये है कि transfer and posting, I mean, should not deter you from taking the decisions which are public spirited, taking the decisions which are right and which as per your conscience as a civil servant are right.
तो दोस्तों I hope आपने आज की वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा, किस तरह से काम किया जाता है प्रैक्टिकल वे में, किस तरह का कॉन्फिडेंस होना चाहिए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें।